नमश्कार दोस्तों अपसर देखा चाता है कि पूजा करते वक्त देशी घी का इस्तेमाल बहुत जाना किया चाता है चाहे में दिपर जलाने के लिए किया जाता हो या फिर पूजा में आवाहन देने के लिए भी वहब पूजा में क्यों इस्तेमाल किया जाता है जाने इस वीडियो के तरह अक्सर देखा जाता है कि हम घर में दीपक भी चलाते हैं तो देशी घी का ही दीपक चलाते हैं ऐसा इसलिए माना जाता है, क्योंकि पूजा की पीली में यदि हम देशी घी को इस्तेवाल करते हैं, तो बहुत जादा रावदायक माना जाता है। पूजा होने के बाद भी बहुत समय तक यानि काफी समय तक उसका परभाव रहता है, जिसकी वज़ा से पूजा संपन की जाती है, जिसकी वज़ा से घर का बातवरण भी सुद्ध हो जाता है, नगारात्मक्ता दूर होती है और सकारात्मक्ता आपके घर में परवेश करती है और पंच अम्रित में भी घी का प्रभाव बहुत जादा माना जाता है आपके सरीर में साथ क्रियाय होती है जिसके आपको पूरा करने के लिए भी देशी घी का सबसे ज़्यादा इस्तिमाग किया जाता है माना जाता है कि देशी घी दूद यानि कि गाई के दूद से मनने वाला देशी घी वहाँ आपके घर में किटानों को भी तूर करता है साथ के साथ आपके जीवन में खुश्यां आए और उस पूझा का आपकी जीवन पर भी असर पड़े इसलिए भी देसी घी का ही दीपक चलाया जाता है ताकि आपके सिद्धिगी में और आपके घर में सुभागे आता रहे तो ये हैं देसी घी का दीपक चलाने के कारण मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूने